हलो दोस्तों कैसे हैं शिमला के जाईके में मैं आज आई हूँ एक नई रेस्पी के साथ मैं आज बनाने जा रही हूँ पनीर गंदेला तो मैं स्वाकत करती हूँ आप सब का पनीर सोई में एक अड़ी पत्ता है इसे मिठा नेम भी कहते हैं हमारी वाशा में इसे गंदेला कह तो यह देखिए यह उबलने लग गया है तो मैं इसे 3-4 मिनट उबा लूँगी और इसका कलर फेड ना हो तो अब मैं इसे स्टेइन करूँगी देखिए यह मैंने स्टेइन कर लिया और एक दम मैं इसे इस पर ठंडा पानी डाल दूँगी ताकि इसका कलर वैसा ही ग्रीन बना रहे अच्छी तरह से मैं इसमें ठंडा पानी डाल लूँगी देखिए इसका कलर वैसा ही है तो अब मैं इसे मिक्सी में पीस लूँगी इन सब को मिक्सी में पीस लिया है तो अब हम इसके लिए तड़का जोड़ेंगे तड़के के लिए मैंने पतिला गैस पर रख लिया है तो अब मैं इसमें एक अच्छी देल डालूँगी तेल हमारा गरम हो चुका है तो मैं इसमें दो चमच जीरा डालूँगी गैस को मैं सिम कर दोंगे गेरा हमारा गुन चुका है अब हम इसमें दो चमच अध्रक लस्टुनका पेस्ट आलेंगे अब इसे अच्छी तरह से हम मसाले में मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें लिक्वर्ड हींग डालेंगे जो हमने पानी में विगोकर रखा एक चम्मच हल्दी, एक चम्मची पीसी कश्मीरी मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर, देड़ चम्मच गरम मसाला, स्वादा नुसार नमग, अब हम इन सब को मसाले में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, दो चम्मच हमारी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, जो हमने पीस के रखा है, स्वादा नुसार, इसे अच्छी तरह मसाले में मिक्स कर लेंगे, अब हम दो क्टोरी दहीं डालेंगे, दहीं को अच्छी तरह मसाले में पका लेंगे, जिस तरह हम मद्रा बनाते हैं, हम उसी तरह इसे दहीं को पकाएंगे, अब तेल छोड़ दिया है दहीं ने, अब हम इसमें आधिक टोरी पेस्ट डालेंगे, काजू को पेस्ट डालेंगे, ये इसमें अच्छा टेस्ट देगा, ये टेस्ट बैलेंस रखेगा, दहीं खठास देगा, और काजू मिठास देगा, क्यूंकि ये गंदेले के पत्ते थोड़ा कड़वे हते हैं, तो इसलिए, अब हम इसमें गंदेले का पेस्ट डाल देंगे, अब इसमें हम इसे थोड़ा इसमें पका लेंगे, अब हम पनीर के पीस काटेंगे बड़े बड़े और इन्हें रोस्ट करेंगे, हलके हलके रोस्ट करेंगे तेल में, पनीर हमारा रोस्ट हो चुका है, तो अब हम इसमें डालेंगे करी लीव ग्रेवी, तो ये हमने एक नई रैस्पी तियार करी है, जिसे हमने गंदेला पनीर नाम दिया है, यह हमारी नई इनोवेशन है, मूटिफाई करना चाहते हैं, तो हम इसमें थोड़ी सी क्रीम एड़ कर सकते हैं, तो आप देखरें मेरी डिश त्यार हो चुकी है, तो मैं इसमें थोड़ी सी क्रीम डालती हूँ, अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से देख रहे हैं, आप मिला लेंगे, और अब हम ब्लेडिंग करेंगे, पनीर गंदेला त्यार हो चुका है, यह माचल की डिश है, हमने त्यार करिए, हमारी इनोवेशन है, इसमें आइरन, बीटामीन्स, प्रोटिन्स काफी मातरा में होता है, यह हार्ट फंक्शनिंग के लिए अच्छा है, तो आप इसे जरूर बनाएए, आपको जरूर अच्छी लगी, तो आप इसे जरूर लाइक, शेर, सब्सक्राइब करिए, फिर आउंगी नई रैस्मी के साथ, थैंक यू, स्टे सेफ,